हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सबका DREAMFANTASY17 के एक और यूट्यूब वीडियो में। बाकी ये मैच में बात करने वाले हम, सॉरी इस वीडियो में बात करने वाले हम ग्रेनाडा वर्सेस रियल मैड्रिड का जो मैच होने वाला है, सो इसके हम बात करेंगे। बाकी सबसे पहले इनके प्लेइंग इलेवन एक बार हम देख लेते हैं, बट उससे पहले जो मैं यहाँ पर टीम बनाऊंगा, जो मैं यहाँ पर लाइक प्लेइंग इलेवन बताने वाला हूँ, उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस लाइक हो सकते हैं। सो उन सब के लिए आप Telegram Channel पर जा सकते हैं, वहाँ पर आपको जो है अपडेट्स काफ़ी जल्दी मिल जाएंगे, क्योंकि आपको पता है यूट्यूब पर अपडेट करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। सो वहाँ पर आपको फटाफट मिल सकते हैं। सो वहाँ जाके ज्वाइन कर लेना, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, या फिर आप जा सकते हो सर्च करके। आप जो यहाँ पर जाओगे telegram में, वहाँ जाकर आपको सर्च करना है DREAMFANTASY17, लाइक जैसा अभी मैंने कर रखा था आपको दिखाने के लिए DREAMFANTASY17। तो जैसा आप सर्च करोगे सबसे ऊपर आपको चैनल मिल जाएगा। सो यहाँ पर जाके ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर टीम्स वगैरह एंड लाइक शेड्यूल वगैरह आपको, रिजल्ट्स वगैरह सब आपको देखने को मिल जाएंगे। अभी चलते अपने फटाफट से जो है लाइनअप के ऊपर क्या कुछ हो सकती है जो आज के लिए। सो, आ, सबसे पहले बात करते हैं ग्रेनाडा की जो लाइनअप हो सकती है। एस्केंडल इधर से आज के लिए गोलकीपर में रह सकते हैं, एंड अगर ये नहीं खेलेंगे तो रोहित सिल्वा, बाकी ज़्यादा चांसेस है कि एस्केंडल। बाकी उसके बाद डिफेंडर में जो इनके खेलने वाले वो है Quini, Perez, Sanchez and Foulquier. So इधर से सांचेज आपको दिखेंगे, फोल्कर आपको दिखेंगे, पेरेज आपको दिख सकते हैं आज के लिए, एंड उसके बाद में क्विनी आपको इधर से दिख सकते हैं। सो ये रहे डिफेंडर में। सो ये चार डिफेंडर आपको देखने को मिलेंगे जो आज की लाइनअप है उसमें। बाकी इधर से एक बार इंपॉर्टेंट अगर ये डिफेंडर हम देखें कौन से हो सकते हैं, अगर आप लेना चाहो तो एक जो सिंपल चॉइस है मेरे पास है जर्मन सांचेज, बाकी दूसरों को डिफेंड दूसरों को सजेस्ट नहीं करूँगा, एंड मैं सांचेज को भी इतना कुछ सजेस्ट नहीं करूँगा अगर रियल मैड्रिड जैसे टीम के अगेंस्ट में मैच हो तो, जो लाइक एक वन साइड मैच निकल के आ सकता है आज के लिए। बाकी फिर भी मिडफील्ड में देखते हैं ब्राइस, गोनालोन्स, वीको ये सब खेलने वाले हैं, एंड लाइक ये तीन डिफेंडर जो है इधर से आपको गोनालोन्स, यान ब्राइस एंड एफ वीको जो आपको देखने को मिल सकते हैं। I think कि आज के लिए मैचेस हेरेरा इन सबको रेस्ट मिल सकते हैं, सो ये नहीं खेले। बाकी अगर मैचेस खेलते हैं तो एक मस्ट पिक हमारे लिए बनेंगे, बाकी I think खेलने वाले हैं। Yes, Darwin Machis, Jorge Molina and Antonio Puertas रहेंगे इधर से जॉर्ज मोलिना। सो ये कुछ इनके रह सकते हैं। इधर से पांच मिडफील्डर, उसके बाद एक सेंटर फॉरवर्ड में, चार आपको डिफेंडर बताए थे एंड एक जो गोलकीपर। सो ये कुछ इनके लाइनअप रह सकती है आज के लिए। इधर से इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूँ तो माचिस है, पुएर्तास है एंड मोलिना, ये तीन आपके लिए। बाकी चाहो तो सेकेंडरी पिक फिर आपके लिए वीको, ब्राइस एंड गोनालोन्स बन सकते हैं, बट मैं सजेस्ट करूँगा कि ये तीन एंड उसके बाद में एक गोलकीपर, ये चार प्लेयर आपके लिए ठीक बन सकते हैं ग्रेनाडा की तरफ से। बाकी अभी चलते हैं अपनी रियल मैड्रिड की जो लाइनअप हो सकती है उसके ऊपर। सो सबसे पहले बात करते हैं मैड्रिड के गोलकीपर, तो वो रहने वाले हैं आज के लिए कोर्टोइस। उसके बाद डिफेंडर सेक्शन में आते हैं तो इधर से मिलिताओ, नाचो, मार्सेलो आपको देखने को मिल सकते हैं।
सो ये आपको देखने को मिलेंगे इधर से Marcelo Nacho and Militao. So ये तीन डिफेंडर आपको देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद में एक वेलवर्दे में भी डिफेंडर में रह सकते हैं, बट यहाँ पर मिडफील्ड सेक्शन में आपके लिए मेंशन है, सो इतने कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बनेंगे। चाहो तो पिक कर सकते हो अगर आपके पास लाइक स्पेस बचे तो अपनी टीम में पिक करने को। बाकी ये तीन डिफेंडर हैं। उसके बाद में एक बार मिडफील्ड में देख लेते हैं, Modric, Casemiro and Kroos. Modric, Casemiro, Kroos तीन मस्ट पिक प्लेयर्स आपकी स्मॉल लीग की टीम के लिए भी, एंड वैसे भी ये तीन जो डिफेंडर में रहने सॉरी लाइनअप में रहने वाले हैं। उसके बाद में इधर से असेंसियो, बेंजेमा जूनियर दिखेंगे, सो असेंसियो भी खेलेंगे मिडफील्ड सेक्शन में, बट सेंटर फॉरवर्ड पोजीशन में खेलेंगे। उसके बाद में इधर से बेंजेमा एंड जूनियर। सो ये ग्यारह कुछ प्लेयर्स है जो मैंने अभी आपको बताए। बेंजेमा जूनियर इधर से एक बार दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, Asensio, Modric, Kroos, Casemiro and उसके बाद में वेलवर्दे, पांचों इधर से खेलेंगे। एंड डिफेंडर में जो थे उसमें थे Marcelo, Nacho and Militao, and उसके बाद में तिबत कोर्टोइस गोलकीपर में। सो ये आपके लिए कुछ लाइनअप रह सकती है। अब एक बार टीम बनाते वक्त इंपॉर्टेंट प्लेयर्स भी आपको देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स मैंने आपको वैसे बता दिए, बट टीम बनाते वक्त भी एक बार देख लेते हैं कि किस किस को आप पिक कर सकते हो। सो इधर से बेंजेमा, मोलिना के साथ में जा सकते हो अगर जाना चाहो तो, बट मैं क्लीन शीट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, सो मोलिना की तरफ इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दूंगा। सो जूनियर के साथ में जा सकते हो, एक वीक टीम है, गोल वगैरह कर सकते हैं जूनियर, सो ट्राई कर सकते हो। बाकी अभी के लिए तो I think कि मैं बेंजेमा काफ़ी सही रहेंगे। उसके बाद मैं असेंसियो मेरे हमेशा से मस्ट पिक प्लेयर रहे हैं स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। ग्रैंड लीग में तो मैं हमेशा असेंसियो को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सक करता हूँ, एंड डिफरेंशियल मेरे लिए स्मॉल लीग में रहते हैं। उसके बाद में डार्विन माचिस इधर से, मोड्रिच एंड क्रूस, ये आप कुछ पिक कर सकते हो। एंड उसके बाद में इधर आ जाएंगे आपके पास मार्सेलो, नाचो एंड मिलिताओ। इधर तीन डिफेंडर अवेलेबल है, अगर चार होते तो मैं फिर इधर से असेंसियो या फिर मोड्रिच दोनों में से किसी एक को ड्रॉप करके फोर्थ डिफेंडर के साथ में जाता। अभी भी ये काम आप कर सकते हो, बट आप फिर को पिक करना होगा गोलकीपर में, एंड I think वो ज़्यादा सही नहीं रहेगा क्योंकि ज़्यादा शॉट्स ऑन टारगेट होंगे तो इधर से जो एस्केंडल है वो ज़्यादा सेव कर सकते हैं एंड वो आपको काफ़ी अच्छा पॉइंट दे सकते हैं। बाकी अब बच गए आपके पास दो प्लेयर्स, जिसमें आते हैं पुएर्तास को पिक कर सकते हो एंड उसके बाद में इधर से मोलिना एक बचते हैं एंड जर्मन सांचेज। सो ये एक चॉइस मैं आपको बार छोड़ता हूँ। लाइक जर्मन सांचेज आपको डिफेंसिव पॉइंट काफ़ी एक ठीक ठाक दे देंगे, एटलीस्ट दस से पंद्रह पॉइंट तो आराम से दे देंगे ये। बाकी जॉर्ज मोलिना सिर्फ तभी पॉइंट देंगे जब वो गोल वगैरह करेंगे। सो ये चॉइस आपके ऊपर है, आप जिसको भी लेना चाहो। सो मैं अभी के लिए जर्मन सांचेज दिखा देता हूँ। बाकी कैप्टन बेंजेमा रहने वाले हैं, वाइस कैप्टन मैं लूँगा क्रूज। हर मैच में लाइक कंसिस्टेंटली क्रूज पॉइंट देते रहते हैं, सो उनको ले सकते हो, या फिर आप वाइस कैप्टन के लिए रिस्क थोड़ा लेना चाहो सबसे अलग हटके एंड आप छः से ग्यारह मेंबर खेल रहे हो तो असेंसियो के साथ में जा सकते हो। सो ये थी मेरी टीम अभी के लिए। बाकी एक और पेनल्टी टेकर्स और आपको बताए थे। सो इधर से डार्विन माचिस या मोलिना पेनल्टीज ले सकते हैं एंड इधर से रामोस अगर खेलेंगे तो रामोस पेनल्टीज़, अदरवाइज़ फिर बेंजेमा पेनल्टीज़ लेंगे। सो ये कुछ हैं इनके पेनल्टीज़ के प्लेयर्स। बाकी वीडियो आपको पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं एंड कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, वहाँ पर आप कोई भी डाउट है वो पूछ सकते हैं। बाकी अगर आप चैनल पर पहली बार आए एंड फुटबॉल के ऐसे एनालिसिस वीडियोस एंड आगे जो आपके लिए Basketball भी कवर करने का ट्राई करने वाले हैं एंड क्रिकेट भी आपके लिए आने वाले हैं, सो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल नोटिफिकेशन दबा लेना ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आप फटाफट से देख सको। बाकी Telegram Channel भी ज़रूर से ज्वाइन कर लेना क्योंकि सभी जो अपडेट्स वगैरह है वो आपको वहीं पर मिलेगी एंड फाइनल टीम भी मैं आपको वहीं पर दूंगा। सो आपके लिए वो मस्ट है। बाकी all the best for this match guys, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।